हेलो एवरीवन, आज हम फिफ्थ चैप्टर पढ़ेंगे। फोर्थ चैप्टर तक आप लोगों ने पढ़ लिया था। फोर्थ चैप्टर में था एक बहुत ही सुंदर कविता पढ़ना आप लोगों को। फिफ्थ चैप्टर में बहुत ही सुंदर स्टोरी है, आइए देखते हैं। ये रहा आपका फिफ्थ चैप्टर, जिसका शीर्षक है गोलू का घर। यह गोलू के बारे में कहानी है और गोलू के घर की कहानी है। तो आइए इसे देखते हैं पहले हम कहानी को। गोलू एक छोटा सा प्यारा सा घोंघा था। गोलू एक घोंघे का नाम है। घोंघा जो कि एक जीव है, प्राणी है, जिसे हम अक्सर बरसात के दिनों में देखते हैं। बरसात के दिनों में देखने को मिलता है ये। वह एक बगीचे में रहता था। उसका बगीचा सूख गया था, यानी गोलू का घर जो था वो बगीचा था, वो बगीचा सूख गया था, इसलिए गोलू को दूसरी जगह जाना पड़ा। यानी गोलू का जो अपना घर था वो सूख चुका था और उसे दूसरी जगह जाना पड़ा। उसने सोचा नई जगह सबसे न्यारी होनी चाहिए, मैं अब सबसे न्यारी जगह पर रहूँगा। यानी जब वो नई जगह जाने वाला था तो उसने सोचा कि जब नई जगह जा ही रहे हैं तो क्यों ना सबसे न्यारी जगह पे जाएं, यानी मेरा घर जो है वो सबसे न्यारा होना चाहिए। न्यारा का मतलब सबसे अनोखा, उसके जैसा जगह कहीं और नहीं होगी, वह सोच रहा था। यह सोचकर गोलू नई जगह ढूंढने चल दिया। चलते चलते वह एक बड़े से बगीचे में पहुंचा। वहाँ सुंदर सुंदर फूल और कई तरह के पेड़ पौधे थे। वहाँ पर सुंदर सुंदर फूल थे और बहुत तरह के पेड़ पौधे भी थे। पेड़ पौधों की हरी हरी पत्तियाँ देखकर गोलू खुश हो गया। पेड़ पौधों में बहुत सारी पत्तियाँ लगी थी, उसे देखकर गोलू खुश हो गया। उसे लगा अब तो उसे नई जगह मिल गई है, उसे अब बहुत दूर भी नहीं जाना पड़ेगा। फिर वह पेड़ पौधों की पत्तियाँ खाने लगा। उसे पत्तियाँ बहुत स्वादिष्ट लगी। यानी घोंघा जो था गोलू, वह पेड़ पौधों की पत्तियाँ ही खाता है, उसका भोजन वही है और उसमें वह बहुत खुश था। उसे वह पत्तियाँ बहुत स्वादिष्ट लगी। चटखारे लेकर उसने कई पत्तियाँ उसी समय खा ली। फिर देखिए उस बगीचे में एक दिन अंकिता और यश खेल रहे थे। वो बगीचा जो था अंकिता और यश का था, उसमें वो दोनों खेल रहे थे। तभी उनकी माँ उन्हें बुलाने आई। अचानक माँ की नज़र पत्तियों पर पड़ी। उन्हें बहुत क्रोध आया। वे जोर से चिल्लाई, इन पत्तियों को किसने खाया है? माँ की आवाज़ सुनकर गोलू डर गया। वह एक पत्ती के नीचे छिप गया जिससे कोई उसे देख न सके। माँ की जब आवाज़ सुनाई दी उसे तो वह डर से छिप जाता है पत्ती के नीचे, जिससे उसे कोई देख न ले। गोलू बहुत देर तक उस पत्ती के नीचे छिपा रहा। थोड़ी देर बाद माँ अंकिता और यश को लेकर अंदर चली गई। फिर गोलू जल्दी से बाहर आया। वह समझ गया कि यह जगह सुरक्षित नहीं है। वह उस बगीचे को छोड़कर चला गया, चल दिया। यानी जब वह माँ की डांट सुनता है तो उसे समझ में आ जाता है कि यह बगीचा सुरक्षित नहीं है, यहाँ पर पत्तियाँ खाना ठीक नहीं है, इसलिए वह बगीचा छोड़कर वो वहाँ से चल दिया।
फिर है धीरे धीरे रेंगता हुआ गोलू अब सेब के बाग में पहुँचा। वहाँ मीठे मीठे सेब लगे थे। वह सेब के पेड़ की पत्तियों को खाने के लिए उतावला होने लगा। वहाँ जो सेब लगे थे उसकी पत्तियाँ हरी हरी थीं, तो खाने के लिए वो बहुत ही उतावला होने लगा। उतावला होने का मतलब बेचैन होना, किसी को बहुत जल्दी देखकर एकदम। फिर वह पर वह माली की बड़ी बड़ी मूछें देखकर डर गया। वहाँ एक माली था जिसकी बहुत बड़ी बड़ी मूछें थी और उसको देखकर वह डर जाता है और आगे चल दिया। कुछ दूर जाकर उसे खूब सारे पेड़ पौधे दिखाई दिए। वहाँ से गोलू चल देता है। वह डर जाता है माली को देखकर और वहाँ से चल देता है। तभी कुछ दूर जाकर उसने खूब सारे पेड़ पौधे दिखाई दिए उसे। तभी अचानक उसे पानी की छप छप आवाज़ सुनाई दी। गोलू खुश होकर तेज़ी से उधर चल दिया। वहाँ उसे सुंदर झरना दिखाई दिया। झरने के आसपास खूब सारे पेड़ पौधे और फूल थे। वहाँ उसे झरना दिखाई दिया और झरने के आसपास बहुत सारे पेड़ पौधे और फूल थे। वहाँ उसे अपने जैसे कई मित्र भी मिल गए। गोलू बहुत खुश हुआ। अब उसे वहाँ से कहीं नहीं जाना पड़ेगा, उसे एक न्यारी जगह मिल गई थी। यानी गोलू को ऐसी जगह मिल गई जहाँ पेड़ पौधे भी थे, झरना भी था, पानी भी था और उसे अपने जैसे कई दोस्त भी थे। देखिए यहाँ दिया हुआ है है ना? तो यानी गोलू को अपना घर मिल जाता है। देखिए अपना घर नहीं होने पर किस तरह से परेशान होना पड़ता है। तो फिर ठीक है, ये कहानी यहाँ पर ख़त्म होती है। फिर है नई, नए शब्द हैं। न्यारी है, न्यारी का मतलब अनोखी, मैंने पहले ही बताया था। स्वादिष्ट मतलब स्वाद से भरा हुआ, जो बहुत ही अच्छा लगे। चटखारे लेना यानी स्वाद ले लेकर खाना। क्रोध का मतलब गुस्सा, तो जानते ही हो। स्वच्छित का मतलब ठीक ठाक, उतावला का मतलब जल्दी करना। श्रुतलेख, ये कुछ कठिन शब्द हैं, इसे आपको लिखना है, बार बार प्रैक्टिस करना है इसकी। पाठ की बात है, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए मौखिक। कुछ प्रश्न दिए गए हैं, इसके उत्तर आपको देना है, बोल कर देना है। फर्स्ट है गोलू कौन था, तो पहले मैंने बताया ही था, गोलू एक छोटा सा प्यारा सा घोंघा था। फिर है गोलू कहाँ रहता था, तो गोलू बगीचे में रहता था। गोलू कैसी जगह जाना चाहता था, तो ये आप बताएंगे, गोलू न्यारी जगह जाना चाहता था। फिर है बगीचे में कौन खेल रहे थे, तो आप लिखोगे यहाँ बगीचे में अंकिता और यश खेल रहे थे। आप ठीक से लिखोगे, बगीचे में अंकिता और यश खेल रहे थे। ऊपर में यहाँ बताया भी गया है, यहाँ देखिए सबसे ऊपर में है यहाँ, है ना, देखिए अंकिता और यश खेल रहे थे, है ना। फिर आइए आगे देखते हैं, गोलू कहाँ छिप गया, तो गोलू पत्तियों के नीचे छिप गया, ठीक है, पत्तियों के नीचे छिप जाता है गोलू। फिर है गोलू सेब की, सेब के पेड़ की पत्तियां क्यों नहीं खा सका, तो आप लिखिएगा क्योंकि गोलू वहाँ माली की बड़ी बड़ी मूछें देखकर डर गया था।
ठीक है, फिर है सही उत्तर चुनकर गो, फिर सॉरी नेक्स्ट है, गोलू को अपनी न्यारी जगह कैसी, कैसे मिली, यानी वो जगह उसे कैसे मिलती है। तो बच्चों आपने यहाँ देखा था, लिखा हुआ है पानी की छप छप आवाज़ उसे सुनाई देती है, छप छप आवाज़ सुनाई दी है ना यहाँ पे। तो आप लिखोगे गोलू को पानी की छप छप की आवाज़ सुनाई देती है और वहाँ जाता है तो उसे न्यारी जगह मिल जाती है। गोलू एक पत्ती, सही उत्तर चुनकर टिक लगाना है। नंबर टू, गोलू एक पत्ती के नीचे क्यों छिप गया? क्योंकि वह दिखाई नहीं देगा तो सुरक्षित रहेगा, क्योंकि पत्ती का निचला भाग बहुत स्वादिष्ट था। तो नहीं, ये आपका सही आंसर होगा, इसे आप टिक करोगे। फिर गोलू को नई जगह क्यों जाना था? क्योंकि उसे बार बार जगह बदलने का शौक था, क्योंकि उसका बगीचा सूख गया था, उसका बगीचा सूख गया था। सही शब्द चुनकर खाली स्थान को पूरा करना है। गोलू को पत्ती बहुत स्वादिष्ट लगी या लगी? यहाँ पत्ती है, एक पत्ती की बात है तो आप लगी पर यहाँ लगी भरोगे ये वाला, ठीक है। फिर है पत्तियाँ, तो पत्तियाँ में लगी हो जाएगा, यहाँ आप पॉइंट दे दोगे। फिर है उसे खूब सारे पेड़ पौधे दिखाई दिए, पेड़ पौधे हैं तो दिए हो जाएगा, पौधा है तो दिया हो जाएगा। नीचे दिए गए शब्दों को शुद्ध करके लिखिए। वो ये तो बना हुआ है आपका, न्यारी है तो आधा यहाँ न या संयुक्त होगा। फिर है बगीचा, तो बगीचा में दीर्घ ही होता है, ठीक है। फिर आवाज़ है, आवाज़ नहीं होता है, आवाज़ होता है, तो आप यहाँ ऐसे लिखोगे इसे। फिर है समान अर्थ वाले शब्दों पे गोला लगाना है, तो एक बनाया हुआ है आपका, यहाँ न्यारी है, न्यारी का अनोखी होगा, यहाँ क्रोध है, क्रोध का गुस्सा होगा, यहाँ बगीचा है, बगीचा का उपवन होगा, खुश है, प्रसन्न होगा, ठीक। फिर है पढ़िए और समझिए, र को कई तरह से लिखा जाता है, तो यहाँ बताया गया है। र को देखिए, एक तो ऐसे वाला र हो गया, फिर एक इस तरह से दिया जाता है, फिर एक इस तरह से दिया जाता है और एक रेफ दिया जाता है ना। अब इसमें देना है। अब नीचे अब दिए गए शब्दों में र का सही रूप लिखना है। प्रणाम, तो ये बना हुआ है, वशा लिखा हुआ है, तो व और शा में ऐसे हो जाएगा, क्रोध में ऐसे हो जाएगा, राष्ट्र में ऐसे होगा, ठीक है। फिर है मेट्रो, तो मेट्रो में आप ऐसे दोगे, धर्म ऊपर पड़ेगा, धैर्य, गर्व, ठीक है, ट्रक ऐसे हो जाएगा, प्राण, भ्रम, प्रेम। ठीक, तीनों में एक ही तरह से होगा। फिर गोलू मालिक की बड़ी बड़ी मूछें देखकर डर गया। आप क्या क्या चीज़ें देखकर डर जाते हैं और हमें उनसे क्यों नहीं डरना चाहिए? तो हमें किसी भी चीज़ से डरना नहीं चाहिए, क्योंकि डरने वाले ऐसी कोई बात ही नहीं होती है। हाँ, जब हम गलती करते हैं अक्सर तब हमें डरना चाहिए, डर लगता है हमें, फिर भी हमें अपनी बातों को मानना चाहिए, डरने की कोई बात नहीं है। फिर है, हम अपने घर को सुरक्षित रखने के लिए क्या क्या करते हैं? तो बच्चों, आप अपने घर को रखने, सुरक्षित रखने के लिए क्या करते हैं, यह आपको सोचना है, समझना है और बताना है, और अगर नहीं तो करना भी है। आप कौन कौन सी चीज़ें चटखारे लेकर खाते हैं कि नहीं, पांच चीज़ों के नाम बताइए। तो मुझे लगता है कि ऑलमोस्ट बच्चे जो हैं फास्ट फूड, जंक फूड ही चटखारे लेकर खाते होंगे। तो इन्हीं सब चीज़ों के नाम आपको बताना है। दूरदर्शन के दूरदर्शन के डिस्कवरी चैनल पर विभिन्न जीव जंतुओं से संबंधित कार्यक्रम देखिए और उनके बारे में कक्षा में चर्चा करना है आपको। एक डिस्कवरी चैनल आता है, उस पर जीव जंतु से संबंधित बहुत सारे कार्यक्रम देते हैं, उन्हें आपको देखना है और आपस में चर्चा भी करना है। कौन क्या खाएगा, नीचे दी गई चीज़ें खाने वाले जीव जंतुओं के नाम ढूंढकर सही जगह पर लिखिए। घास पत्ती है यहाँ, तो देखिए यहाँ एक दिया हुआ है, तो घास पत्ती में आपका हो जाएगा बकरी, गाय, भैंस। ठीक है, फिर है कीड़े मकोड़े, कीड़े मकोड़ों में हो जाएगा छिपकली, चमगादड़, मेढक। फिर है छोटे पशु, तो लोमड़ी, शेर और भेड़िया। ओके, नेक्स्ट है कुछ करने की बात, चित्रों की सहायता से सब सीढ़ी पूरा करना है। तो यहाँ चित्र दिया गया है और सब सीढ़ी को आपको पूरा करना है। पहला में है कलम, तो ये आपका बनाया हुआ है। सेकंड नंबर में है, ये देखिए महल हो जाएगा, यहाँ ह, यहाँ ल, फिर यहाँ ना हो जाएगा तो हवन बन जाएगा आपका, सॉरी ह, यहाँ ह, यहाँ ल, यहाँ न। ठीक है, फिर यहाँ वन मिनट, यहाँ ह हो जाएगा, यहाँ ल हो जाएगा, यहाँ न होगा आपका। ठीक, फिर यहाँ आपका र बन जाएगा, ये खड़ल बन जाएगा। फिर यहाँ खजूर हो जाएगा आपका, खजूर, फिर यहाँ रबड़ हो जाएगा, फिर यहाँ बकरी हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह से आपको ये कंप्लीट कर लेना है। फिर है देखिए थर्मोकोल के छोटे छोटे टुकड़े घोंघे के चित्र में चिपकाना है। ये घोंघा है, तो आप इस पर जो उसका उभरा हुआ भाग होता है उस पर थर्मोकोल का छोटा छोटा टुकड़ा से चिपकाइएगा, उसे कलर कीजिएगा, बहुत खूबसूरत लगेगा देखने में। ये आपका घोंघा बन के तैयार हो जाएगा। ठीक है, ये चैप्टर आपका यहाँ पे समाप्त होता है। इसे अच्छी तरह से आपको रिवाइज करना है बार बार। Thank you.